Hello friends, welcome to my channel. तो एक नया नोटिफिकेशन जो आया है अड़सठवीं bpsc से रिलेटेड, प्रारंभिक परीक्षा और मुख्य परीक्षा के पैटर्न में कुछ बदलाव किया गया है। तो कुछ बदलाव तो आप पहले से जानते थे कि ऐसा होने वाला है, लेकिन कुछ जो बदलाव किए गए हैं उसको हम देखते हैं। तो ये इस बदलाव के बारे में तो आप बखूबी जानते थे कि डेढ़ सौ क्वेश्चन रहता ही है और वन बाई फोर आने वाला था कटअप नेगेटिव, और पांचवा ऑप्शन फिलहाल हटाया नहीं गया है, तो ये तो एक रह गया। अब है कि उसी को समझाया गया है कि एक गलत होगा जीरो पॉइंट टू फाइव कटेगा, ठीक है। डबल भी यदि रंग दिए तो पर भी <coughs> गलत तो होगा ही, तो उसके लिए भी जीरो पॉइंट टू फाइव कटेगा। अब है कि छोड़ दिए तो नंबर नहीं कटेगा। तो ये प्रीलिम्स में जो हुआ ठीक ठाक हुआ, एक पांचवा ऑप्शन हट जाता तो और बेहतर होता। लेकिन आते हैं मुख्य परीक्षा के लिए कुछ हुआ है तो है कि कंडिका आठ दो मुख्य लिखित परीक्षा में वैकल्पिक विषय के स्केलिंग नॉर्मलाइजेशन की समस्या के समाधान हेतु, ठीक है। अब कहा जा रहा है कि लिखित परीक्षा जो होता था उसका स्केलिंग करना या नॉर्मलाइजेशन करने की कुछ बात चल रहा था, तो कह रहा है कि उसके समाधान हेतु अभ्यर्थियों द्वारा दिए गए मंतव्य के आलोक में आयोग द्वारा संयुक्त मुख्य लिखित संशोधित परीक्षा निम्न प्रकार से होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक सामान्य हिंदी अलग से अब जोड़ दिया गया है, ऐसे सामान्य हिंदी और निबंध एक साथ होता था, ठीक है ना। और ये तो पेपर वन और पेपर टू जो है वो रह गया, बट अब यहाँ क्या किया गया, हिंदी के साथ ये सामान्य हिंदी को अलग कर दिया गया और यहाँ निबंध को अलग कर दिया गया। अब नीचे ही देखकर ही बताएंगे कि आखिर सामान्य हिंदी और निबंध में क्या किया गया है। उसके बाद एक और आपका है वैकल्पिक विषय चार से सैंतीस तक उसका कोड है, तो इसको थोड़ा सा ये कर दिया गया है ना कि इस यहाँ अब लक फैक्टर बढ़ा दिया है, वैकल्पिक विषय को एमसीक्यू आधारित कर दिया है, और साथ ही साथ ये कर दिया गया है कि इसमें पास होना सिर्फ अनिवार्य है, ये आपका मार्क्स जो है मेधा सूची, ठीक है, बनाने में नहीं जोड़ा जाएगा। तो ये एक जो है इस पे विरोध लोग शायद अब करना शुरू कर दिए हैं कि ऐसा नहीं होना चाहिए। लेकिन बाकी इधर जो सामान्य हिंदी या फिर निबंध ये सब जोड़ा है उसके लिए अब ध्यान देना है कि ये नीचे आपको बता दिया गया है, ठीक है, उसको हमने पढ़ लिया है। यहीं पे हम बताते हैं कि सामान्य हिंदी जो है ये सिर्फ अर्हता प्राप्त करने के लिए है, ठीक है ना, यानी कि इसमें सिर्फ पास हो जाना है, लेकिन निबंध का में क्वालिफाई होना ज़रूरी है। तो यानी कि अब आपका जो मेरिट बनेगा ये तीन सब्जेक्ट पे, और एक इंटरव्यू तो है वो रहेगा ही। तो समान अध्ययन फर्स्ट और समान अध्ययन दो और निबंध ये तीन तीन नौ सौ और उधर एक सौ बीस का होता है इंटरव्यू, ठीक है ना।
तो एक हज़ार बीस तो अभी भी रह गया। तो ऐसा है, अब निबंध में पास होना ज़रूरी होगा, सामान्य हिंदी में सिर्फ क्या होगा, पास होना होगा, ऐसा नियम बन गया है। आप ये जो हमने बताया नीचे शायद ये दिया हुआ है, ठीक है, ऊपर ही हमने कहीं पढ़ा था, इतना ही में आप इसको देख लेंगे, आप नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है ना। बाकी तो ये सब जो है मिनिमम क्वालिफिकेशन की बात कर रहा है वो है, ठीक है। हाँ, यहाँ पे इस प्रकार समान अध्ययन फर्स्ट, समान अध्ययन दो तथा निबंध में प्राप्त अंकों के आधार पर ही मुख्य परीक्षा के मेधा सूची बनाई जाएगी, ठीक है। मेरिट लिस्ट जो है ना, ये तीन सब्जेक्ट से बनाया जाएगा। उसके बाद फिर जब मेरिट लिस्ट बनेगा तो इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। और अब ये आपका है कि एग्ज़ाम का जो फॉर्म भरा रहा था ये बीस तारीख तक था, ठीक है, और वो आज ही है बीस तारीख, और उसको दस दिन और बढ़ा दिया गया है। उसके बाद एडिट का ऑप्शन दिया जाएगा तो दस जनवरी तक आपको दिया जाएगा, ठीक है। तो अब साथ में ये कहा जा रहा है कि अठारह तारीख को जो विज्ञापन आया था, अभी जो विज्ञापन में सुधार करके बताया गया है उस हद तक आपको शर्त पूर्ववत रहेगी, बाकी यानी मानना होगा, ठीक है। आगे देखते हैं और कुछ है नहीं है। तो ये नया कुछ पैटर्न है, तो बदलाव कुछ आया है तो लोगों को दिक्कत तो लगेगा, ठीक है, लेकिन मोटे तौर पे कहा जाए तो ठीक ठाक है। लेकिन एक वैकल्पिक विषय पे ये बेमानी हो सकता है, लेकिन ये सबके लिए होगा, एक बेहतर भी है। नहीं तो यदि नहीं बढ़िया लगता है तो फिर तो आयोग आगे क्या करती है उस पर निर्भर करता है। फिलहाल अभी के लिए यही अपडेट है। तो वीडियो हमारे चैनल पर इसी प्रकार से बने रहें, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर सकते हैं, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।